Dear student, अब हम लोग maths के preparation के लिए तही आ रहे हैं। 18 मार्च तक हमें साथ साथ तैयारी करनी हैं। मैंने आपके लिए strategy बना रखी हैं। जिसे अगर आप strictly follow करेगे तो 18 मार्च को आप बहुत खुश रहेगे। बहुत अच्छा exam जाएगा। मैं day 1, 12 मार्च आज के लिए strategy आपको बताने जा रही हूं। सबसे पहले मैं in short बदा दू कि हम मैं आपकी तैयारी किस प्रकार से करवाने वाली हूं। इस पांच दिन में 12 मार्च से 17 मार्च तक मैं मैंस के 13 चैप्टर को एक बार complete revision करवा हूं। और must ask question, guaranteed question पी revision हम लोग दो बार करेगे। एक बार exam के जस्ट पहले 17 मार्च को करेगे। और एक बार इस पांचों दिन में मैंने plan बना रखाये। उस topic को distribute कर रखाये। बस ध्यान रहे हमारा एक भी दिन बरबाद नहीं होना जाए। आप आज का सभी मत बरबाद करिये कि केमिस्क्री देकर आया हूं थोड़ा रिलाक्स होने का हूं। रिलाक्स का time अब हो चुका। आप चार बज रहे हैं। और चार बज़े से अगर आप पहरे वीडियो देख रहे हैं। तो आप थोड़ा रिलाक्स कर सकते हैं। चार बज़े से आपको अपनी बढ़ाई शुरू कर रहे है। Day 1 हमारा चार बज़े से शुरू हो रहे है। दस वज़े तक हम लोग आज के शेडियूल को completely finish कर लेगे। करना क्या क्या है आपको आज आपको must ask question में दो topic करने हैं। Elementary row transformation जिसका वीडियो मैंने पहले upload किया है। सिर्फ ती question करने हैं। आपका revision पक्रा हो जाएक। अगर आपने पहले वीडियो नहीं देखा है तो मैंने description में link दे रखा है। आप revise कर लीजे। Second topic जो आपको revise करना है वो है solution of equation using matrices determinant का 4.6 NCRT से। इसके चार question हैं जो थोड़ी देर के बार मैं वीडियो भी upload कर दूँगी। उसे चार question में किसी एक pattern का board पूछेगी। या तो आप MCRT से revise कर लीजे। या मैं वीडियो upload करूँगी आप उससे revise कर लीजे। इन दोनों topic से एक question पक्का है कि board पूछेगा ही पूछेगा। अब आज के revision के बाद इस तोनों guaranteed question को हम लोग 17 मार्च को एक बार quick revision करेंगे। अब तो घंटे आपको इसके लिए मैंने दूदिये 4 to 6 अब आवे एक घंटा refresh हो जाए। 7 o'clock से 10 PM तक 3 घंटे हैं अब आपके strategy में depend करता कितनी जुदे फिनिस करते हैं। आज का लक्ष है chapter 2 मैंने आपके लिए आसान सा chapter राज किया है। क्योंकि आप हो सकता है कि last night वह अच्छे से सोय नहीं होंगे, थोड़े ठके होंगे। तो आपको आज इन ITF, Inverse Trigonometric Function, completely finished कर देना है। आपको दो घंटे लग सकते हैं, ताई गंटे लग सकते हैं, maximum तीन गंटे लग सकते हैं। देनर आप तभी करेंगे जब आपका ITF खत्म हो जाएगा। उसके बाद आप आज का schedule पूरा, आज का work खत्म, हमारा confidence level थोड़ा थोड़ा अब होता जाएगा। आपको लग राओएगा। इन में में ITF पढ़ दोगा कहा से। बहुत सिंपल है। आपको NCRT से पढ़ना है, NCRT के salt example कर देजें। 2.1 के पीछे के salt example आप कर लीजें। 2.2 के पहले के salt example आप कर लीजें। मिसलेनी उसके पहले के salt example कर लीजें। अगर इतना पूरा salt example कर लेते हैं, तो exercise के कुछ-कुछ selective question कर लीजें। हो सकता है कि मैं थोड़े देर बाद तक, मैं थोड़े देर बाद वीडियो में अप्लोड कर दूँ कि ITF के revision में कौन-कौन से question आपको revise करने है। और एक बाता धियन रखिएगा, जब आप ITF पढ़िएगा, तो क्योंकि आप formula-based chapter है, आप थोड़ा-थोड़ा formula भी बनाते जाएगा, ताकि आपकी formula की list तैयार हो जाए, और last minute 17 March को हम लोग उसी formula को revise करने हो ले हैं। तो होग ही अब आप को ये टेक्शन नहीं होगा कि मैं कैसे response को utilize करो। कल सुबा early morning मैं day 2, 13 March के strategy के साथ आपके पास फिर से आऊँगी और पूरे दिन की तैयारी आपको कैसे करूँए, क्या-क्या पढ़ना है, सब कुछ का वीडियो में लेकर आऊँगी, तब तक आप पढ़ना शुरू करिए। पास आप बिता स्वाओबड कर दो दो कर दो